जेश्री राम आप सभी को जैसे की आप सभी जानते हैं कि जाडू को हिंदू धरम में काफी महत्व दिया जाता है ऐसा इसलिए हैं क्योंकि जाडू को माता लक्षमी के प्रतिक के तौर पर देखा जाता है जाडू का इस्तेमाल घर की साफ सफाई के लिए किया जाता है जो की कूड़े कच्रे में मौजूद हर तरिके की नकारत्मक उर्जा को घर से बाहर करती है लेकिन बहुत से लोग पुरानी जाडू को तूटने के बाउजूद भी इस्तेमाल करते रहते हैं तो कई लोग जाडू को कभी भी और कहीं भी फेक देते हैं जबकि वास्तु शाष्त्र में जाडू को फेकने के लिखकर भी कई नियम बताए गए हैं तो आईए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे जाडू को फेकने से ही जुड़े हुए कुछ वास्तु नियम कई बार लोग तूटी होई ज़ाडू से भी काम करते रहते हैं लेकिन वास्तु शाष्ट्र के नुसार अगर ज़ाडू काफी पुरानी हो गई हो या तूट रही हो तो उसे घर में रखने की जंगा अटा देना चाहिए क्योंकि पुरानी तूटी हुई जाडू से घर में नगिटिव एनरजी आती है और इससे घर में और जीवन में दिक्कते बढ़ सकती है पुरानी जाडू को फेकने के भी कुछ नियम है कभी भी पुरानी तूटी फूटी जाडू को घर से ऐसे ही नहीं फेकना चाहिए इसको शनिवार या फिर अमावस्य के दिन फेकना अच्छा माना जाता है इसके साथी पुरानी जाडु को ग्रहन पढ़ने के बाद या फिर होलिका धहन के बाद भी घर से बाहर फेक सकते हैं इस तरीके से करने पर घर में मौझूद नकारात्मक शक्तियां भी जाडु के साथ बाहर चली जाती हैं और घर में सकारात्मक उर्जा का संचार बढ़ता है। जाड़ु को कभी भी किसी नाले या फिर किसी पेड़ के पास ना फिकें, बल्कि उसको ध्यान से जहां पर सारा कुड़े कत्रित होता हो वहीं पर जाकर फिकें। हमें कभी भी पुरानी जाड़ु को जलाना भी नहीं चाहिए। आशा है आपको इस वीडियो में दी हुई जानकारी पसंदा योगी धन्यवाद।